तो यहाँ पे जो है आपका 29 January Shift-1 का पेपर जो है कंडक्ट हो चुका है और जैसा कि हमें स्टूडेंट से यहाँ पे पेपर का रिव्यू मिला है उसके बेसिस पे हम आपके लिए एक क्विक एनालिसिस लेके आए हैं। तो सबसे पहले अगर Level of Difficulty की बात कर ले तो देखिए जो फिजिक्स था वो आपका यहाँ पे ईजियर साइड पे ही था एंड केमिस्ट्री में जो है आपका लगभग ईजियर साइड पे था, काफ़ी क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी बेस्ड थे। और मैथ्स की अगर बात करें तो मैथ्स स्टूडेंट्स को जो है यहाँ पे लेंदी लगा। तो अगर पिछले शिफ्ट्स की भी हम जो है कंपैरिजन में बात करें तो मैथ्स थोड़ा सा जो है आपके यहाँ पे लेंदी पूछा गया था। अब जो है अगर हम टॉपिक्स की बात करें कि कौन-कौन से चैप्टर्स आपके आए और कौन-कौन से ऐसे रिपीटेड टॉपिक्स थे जो कि बार-बार शिफ्ट्स में पूछे जा रहे ताकि नेक्स्ट शिफ्ट के स्टूडेंट्स उन्हें ध्यान से कर ले। तो सबसे पहले फिजिक्स में तो भाई देखो सेमीकंडक्टर से एक क्वेश्चन पूछा गया जो कि पिछली शिफ्ट्स में भी हमें देखने को मिला है। और मॉडर्न फिजिक्स के अंदर जो है आपके यहाँ पे क्वेश्चंस देखने को मिले, मल्टीपल क्वेश्चंस देखने को मिले। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से जो है एक क्वेश्चन पूछा गया था, एक क्वेश्चन जो है बोर्स मॉडल में आपका रेडियस निकालना रहता है उससे रिलेटेड पूछा गया था। करंट इलेक्ट्रिसिटी में आपके दो क्वेश्चन पूछे गए और रिपीटेड क्वेश्चन थे, मतलब एक ही टॉपिक से दो क्वेश्चन पूछ लिए गए, तो वो गैल्वेनोमीटर के आ गए थे। और बाकी ऑप्टिक्स से भी जो है अच्छे खासे क्वेश्चंस देखने को हमें मिल गए। अब अगर हम केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में देखो भाई ऑर्गेनिक का जो वेटेज था वो आपका यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिला है, जो कि पिछले शिफ्ट्स में भी हमें यहाँ पे दिखा था। इसमें जो है सिंपल कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे कि भाई रिएक्शन दी उसके जो है प्रोडक्ट निकालने, और जीओसी का वेटेज जो है अच्छा खासा रहा है। तो यहाँ पे पिछली शिफ्ट्स में भी जो है जीओसी का वेटेज काफी अच्छा रहा था, तो जीओसी को ध्यान से करके चले जाइएगा। बाकी फंक्शनल ग्रुप टेस्ट कर लिया, नेम रिएक्शन कर ली, तो इससे आपको जो है काफी ज्यादा फायदा मिलेगा। और एक मैं ऑलरेडी आपके लिए जो है यहाँ पे एनालिसिस वीडियो ला चुका हूँ जिसके अंदर हमने डिस्कस किया है कि नेक्स्ट शिफ्ट के स्टूडेंट्स को कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स ध्यान से करके चले जाने चाहिए ताकि कम से कम 120 से 130 मार्क्स आप कंफर्म कर सकते हो। तो वो वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगी, उसको जरूर से चेक कर लीजिएगा। फिर हम जो है अगर मैथ्स की यहाँ पे बात करें तो मैथ्स में जो है जैसे कि मैंने बताया लेंदी साइड में था, और जो न्यूमरिक टाइप क्वेश्चंस थे वो तो काफी ज्यादा लेंदी लगे स्टूडेंट्स को। तो देखो भाई पैटर्न थोड़ा बहुत इधर उधर चेंज होगा, तो उस हिसाब से थोड़ा सा अपने को जो है अडेप्ट करते रहना है। बाकी वेक्टर्स थ्री डी का जो है इस बार भी वेटेज अच्छा रहा, और आपके सीक्वेंस एंड सीरीज से जो है यहाँ पे दो क्वेश्चन देखने को मिले, बट दोनों जो है इजी थे। बाकी डेफिनेट इंटीग्रेशन का अच्छा वेटेज रहा, और डिफरेंशियल इक्वेशन से भी जो है आपको यहाँ पे दो क्वेश्चन देखने को मिले। अच्छा एक और खास चीज कि भाई मेटलर्जी से भी क्वेश्चन पूछ लिया गया, जबकि वो तो यहाँ पे डिलीटेड सिलेबस में आता है। तो देखो ये हो रहा है, पिछली शिफ्ट्स में भी ऐसा कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट थे जो कि आपके डिलीटेड सिलेबस के थे, बट यहाँ पे जो है पूछ लिए गए। तो अब या तो अगर आप नहीं पढ़ के जा रहे हो छोड़, तो फिर जो है छोड़ना ही पड़ेगा क्वेश्चन को, लेकिन अगर हल्का फुल्का भी आइडिया है या फिर फॉर्मूला भी पता है तो आप अटेम्प्ट कर सकते हो। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ कि इस शिफ्ट के एनालिसिस से आपको फायदा होगा। मिलते हैं हम जो है नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस वीडियो में।